वेलकम टू अच्छे दिन जो सायद आप नहीं जानते हो तो आप से रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को एंट तक जरू देखें मगर उससे पहले चैनल को सब्स्राइब कर बेल आइकन को अवस्य दबाएं ताकि आने वाले लडेस्ट वीडियो के अपडेट आपको मिलते रहें नमबर वन नॉन फिल्मिंग बैक्ग्राउंड से बिलोंग करने वाले राजकुमार राव के बारे में लोगों को लगावा बहुती गरीड फैमिली से बिलोंग करते हैं मगर वास्तिता तो यह थी कि राजकुमार राव का जनम 31 सागस 1984 को गुरुबरा मर्याना के गावों में एक ऐसी फिलम उच्छाई मिडल क्लास फैमिली में हुआ जिनके फादर सत्यपाल यादव रेवन्यू डिपार्टमेंट में एक पटवारी जबकि मदर कमलेस यादव हाउस वाइप एम भाई अमित्वा मोनिका उनके सिस्टर है बचपन से ही अपने ड्रीम के चलते राजकुमार एक्टिंग और डांसिंग में हिस्सा लेते थे इसलिए उनकी मदर ने चाइल्वूट से ही उन्हें रोपने टौकने की वज़ाए उनके ड्रीम को पूरा करने क के लिए स्पोर्ट किया नमबर टू फैमिली मेंबर से फुल्फिट जोइंट फैमिली में बचपन बिताने वाले राजकुमार राव के पैरेंस उन दिनों हर सचड़े संड़े और छुटियों के दोरान रेंट पर वीचियर लाया करते थे और पूरी फैमिली के साथ बैठ करते थे नमबर तरी स्कूलिंग के दुरान राजकुमार राव बहुत ही intelligent student थे मगर गाओं के environment के चलते उन्होंने बल्यू बैल मोडल एक English medium school में admission दिया और dance classes भी जोइन की घर के आर्थे किस्तिती बहुत ज्यादा अच्छी नहीं होने की वज़े से उनके जनून को ध्या एवं 10th standard के दोरान जब उन्हें एक stage perform करने का आवसर मिला तो वही stage उनकी life का एक turning point सा भीत हुआ प्रणाम शुरूफ acting के परती उनका जनून और बढ़ गया एवं actor बनने का भूत उनके सिर्पर समार हो गया डांसिंग और एक्टिंग के साथ साथ राजकुमा राव टीनेज से ही music के भी इतने बड़े सोकिन थे जब वह मातर 16 वरस के थे तब उन्होंने मुंबई के एक reality dance सों में auditions दे कर 20 से न लिया कि वह फिल्मिक दुनिया में ही अपना career बनाएंगे पढ़ाई के साथ साथ higher education के दोराद राजकुमा राव सिरी राम सेक्टर मंडी हाउस दिल्ली से theater करते थे अपसर वाय गुरगाओं से दिल्ली साइकल से आते जाते थे पोलेज लेट होने की इस्तिती में ही वह बस से travel किया करते थे मगर बस में मुझूद लोगों को वह अपना audience मानते वे acting करते वे लोगों को entertain करते और उनकी expressions को अपने दिमाद में store करते इस तरह वह चैर से पास गंटे की यातरा करते वे देर रात तक गर पहुंचते साथ साथ उनका acting सफर भी चलता रहा राजकुमार राव ने आतमराम सनातन दरम कोलेज से graduation कम्लीट करने के बाद पुना के film and television institute में acting course के लिए एड़िशन लिया जहां उन्होंने दो साल तक acting की बारिकिया सिखी पुना में एक short film के shooting के दुरान उनकी मुलाकात पतरलेखा से होई मगर अपने ड्रीम के चलते राजकुमार राव 2008 में पास आउट होने के बाद मुंबई आ गई जहां बोलिवुड में जग बनाना इतना आसान नहीं था इसलिए उन्हें बहुत कटनाईयों का सामना करना पड़ा मुंबई में अपने स्ट्रेगल डेज के दुरान राजकुमार राव ने सेकड़ ओडिशन दिये और रिजक्सिन का सामना किया अपना गुजारा करने के लिए वा एड फिल्मों में आलमोस 10,000 रुपए महिना कमा लेते थे लेकिन कई बार ऐसा होता था जब उनके पास खाने के लिए पैसे भी नहीं होते थे तब उन्हें अपने दोस्तों को फोन करके खाने की विवस्ता करनी पड़ती थी 10. राजकुमार राव ने फिल्म रन में अविताफ बच्चन और प्रेस रावल के साथ बतोर न्यूज रीडर के तोर पर काम किया फिक 2009 में एक दिन उनकी लाइव में वो दिन आया जब उन्हें पता चला कि दिवाकर बनर जी लाव सेक्स और दोखा फिल्म बना रहे हैं जिने फ्रेसस की जरूर्त है इसे में राजकुमार राव ने फिल्म के लिए तीन से चार रावड ओडिशन्स दिये और फाइनली उन्हें सेलेक्ट किया गया इस तरह बोलिवुड में उनकी इंडरी हुई बहें टेलेंटेड राव को बोलिवुड में लंबे स्ट्रेगल के बाद आखिरकार फिल्म लाव सेक्स और दोखा में कास्ट किया गया राजकुमार ने वक्त की निजाकत को पहचान अपने डेवु फिल्म से लोगों को अपनी एक्टिंग का लोगा मनवाया मगर बोलिवुड में वास्ति पहचान उन्हें काई पोचे और फिल्म सहीद से मिली जाओने बेस्ट स्पोर्टिंग एक्टर और बेस्ट एक्टर फॉर्प क्रिटिक से यह सहीद फिल्म के लिए उन्हें नैस्टल अवार्ड से भी समानित किया फिल्म में उनकी एक्टिंग को उनके फैंस के साथ-साथ आलोज को ने भी बेहद पसंद किया अमीर खान से बेहद इंस्पारर राजकुमार राव फिल्म तैलास में एक पुलिस इंस्पेक्टर का रोल करते वे नजर आई उन्हें फिल्म तैलास सिर्फ इसलिए की ताकि वो अमीर खान के साथ सक्रिम सेर कर सके फिल्म रागता में वाय अपने 321 वर्षिये बुजरक वेक्टिकी एक्टिंग के लिए पूरी फिल्म पर बारी पड़े जो उनके फैंस को आज भी याद है मगर इसी साल उनकी फिल्म ट्रैक में उन्होंने साथ दिन में 22 किलव वजन कम किया उससे भी बड़ी बात ये हुई कि साकारी राजकुमार राव को इस फिल्म के लिए मास पिखाना पड़ा जो उनके लिए बेच चुनोती पुरून था राजकुमार राव ने वक्त के साथ अलिगर्ड ब्रेली की बर्फी, इस्तरी और जजमेंटल है क्या जैसी कई हिट फिल्में की जिसकी वज़से आज में बोलिवुड में एक अलग पैचान रखते हैं राजकुमार राव की नेक्स्ट रिलीज लूडो अनुराग बासु दवारा डिरेक्टड एक कोमेडी फिल्म होगी फिल्म में अभिसेख बच्चन राजकुमार राव, आदित्यराय कपूर, सान्या मलोतरा, फातिमा साना सेख जैसे एक्टरस अपनी एक्टिंग करते वे नजर आएंगे सहीद फिल्म से पहले उनका रियल नेम राजकुमार यादो था, मकर जोती सास्तर के चलते उनकी मदर ने उनका नेम बदलवा कर यादो से राव करवा दिया उनका मानना था कि इससे उनके बेटे की सौरत और कामयाबी बढ़ेगी नमबर 18, राजकुमार राव जो दिल्ली बेस्ट थियाटर किया करते थे तब उनके सीनियर मुकेश सावड़ा उनकी एक्टिंग से बेहद इंस्पायर थे नमबर 19, बॉलिवुड के दूसरे एक्टर्स की तरह राजकुमार को भी कुत्ते पालना बेहद बसंद है वह अपने खाली समय में कुत्तों के साथ खेलना वर टाइम स्पेंड करना पसंद करते हैं अपने दार्मिक आस्ता के चलते राजकुमारा बग्मान गनेशा के बहुत बड़े बागत है जने वह सर्वोपरी मानते हैं तो फ्रेंड इस तरह एक कंप्लेट स्ट्रगल स्टोरी का एंड हुआ इसी और भी गिल्चस वा इंटर्टेनिंग वीडियो देखने के लिए देखते रही है अच्छी दिन चैनल को हर उस इंटर्टेनिंग इंफर्मेशन के लिज़ जो आप जानना चाते हैं वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन का वश्य दबाएं ताकि आने वाले लटेस्ट वीडियो की अपडेट सबसे पहले आपको मिलते रहें थैंक्यू सो मस